नमस्कार दोस्तों, आप पढ़ रहे हैं कक्षा ग्यारहवीं NCERT English, जिसमें हम snapshots बुक का लेसन फाइव mother's day पढ़ रहे थे। इस लेसन के हम तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर चुके हैं। आज हम तीन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। सबसे पहले चौथा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये करेंगे और पांचवा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये करेंगे और छठवां इंपॉर्टेंट ये करेंगे और ये क्वेश्चन लॉन्ग टाइप के लिए इंपॉर्टेंट होगा, तो तीनों क्वेश्चन ध्यान से समझना। तो देखिए चौथा question, what kind of girl यानी किस प्रकार की लड़की, वाज यानी थी डोरिस। तो डोरिस किस प्रकार की लड़की थी, हाउ यानी किस प्रकार से, डिड सहायक क्रिया, सी यानी वह, ट्रूबल, देखिए ट्रूबल यानी होता है सताना या परेशान करना, हर मदर यानी अपनी माँ को, तो वह अपनी माँ को किस तरह से सताती थी या परेशान करती थी। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, डोरिस किस प्रकार की लड़की थी, वह अपनी माँ को कैसे परेशान करती थी। तो देखिए चैप्टर में हमने आपको बताया था कि डोरिस कौन है, मिसेस पियर्सन की बेटी है और वह जो है 20 साल में अभी चल रही है। वह सुंदर दिखती है लेकिन वो बिगड़ैल बच्ची है। वह अपनी माँ को हर समय अपने पीछे दौड़ाती रहती है, कभी ये काम बताती है, कभी वो काम बताती है, ऐसे ऑर्डर देती है जैसे कि मिसेस पियर्सन उस घर में एक नौकर हो। कभी कहती है कि हमारी इस ड्रेस पे आयरन कर दीजिए, कभी कहती है हमारे लिए चाय ले आइए। तो इस तरह से वो परेशान करती है और हमेशा खुद के बारे में सोचती है और उसका जो बॉयफ्रेंड है चार्ली, उसके बारे में सोचती रहती है। तो देखिए आंसर बताया गया है, डोरिस पियर्सन मिसेस पियर्सन की बेटी है। वह जो है शुरुआती बीसवें साल में लगी है और एक सुंदर लड़की है। वह सुखद दिखती है लेकिन वो बिगड़ैल बच्ची है। वह हर समय अपने पीछे अपनी माँ को दौड़ाया करती हैं और वह ऐसे ऑर्डर देती हैं जैसे मिसेस पियर्सन घर में एक नौकर की तरह हो। वह अपनी पीली सिल्क ड्रेस को आयरन करने के लिए अपनी माँ से कहती हैं और वह उम्मीद करती है कि चाय भी उसके लिए परोसी जाए और केवल वो अपने बॉयफ्रेंड चार्ली और अपने बारे में हमेशा सोचती रहती है। तो देखिए यह आंसर थोड़ी बड़ा है क्योंकि ये भी क्वेश्चन लॉन्ग टाइप में पूछा जा सकता है, तो ध्यान से समझेंगे हम, ट्रांसलेशन के माध्यम से बहुत आसान हो जाएगा। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कौन कौन से मीनिंग कठिन है। तो देखें यदि पहली लाइन में देखें तो डोरिस पियर्सन ये तो नाम है, मिसेस पियर्सन ही लिखेंगे। और फिर यहाँ पे देखिए बेटी, बेटी यानी डॉटर होता है, ये आपको पता होगा, वह यानी सी होता है, और अपनी यानी हर, और फिर अर्ली यानी शुरुआती, तो अर्ली ट्वेंटीज मतलब जो होता है शुरुआती बीस में, अर्ली ट्वेंटीज लिखेंगे। और इनका मतलब हो गया मैं, और एक सुंदर लड़की है। देखिए सुंदर के लिए ब्यूटीफुल तो कहते हैं, एक वर्ड और होता है प्रिटी, तो ध्यान रखेंगे यहाँ पे एक शब्द लिखा गया है प्रिटी का मतलब भी होता है सुंदर, और गर्ल यानी लड़की। तो यहाँ पे अर्ली ट्वेंटीज ध्यान रखना, अर्ली ट्वेंटीज हो गया, और हर यानी अपनी, तो हर अर्ली ट्वेंटीज और इन यानी में, और आ प्रिटी गर्ल यानी एक सुंदर लड़की, और फिर डॉटर यानी पुत्री हो गया, और ऑफ यानी की हो गया, मिसेस पियर्सन को मिसेस पियर्सन ही लिखना और डोरिस पियर्सन को डोरिस पियर्सन ही लिखेंगे। फिर आगे देखिए, वह सुखद दिखती है, सुखद यानी प्लेजेंट होता है, ध्यान रखना P L E A S A N T होता है, तो प्लेजेंट यानी आनंददायक या सुखद होता है। और लुक यानी होता है दिखना, लुक यानी दिखना होता है, लेकिन यानी बट हो गया, वह यानी सी, और एक बिगड़ेल बच्ची है यानी स्पॉइल्ड कह सकते हैं हम, तो ध्यान रखना स्पॉइल्ड का मतलब है बिगड़ेल, और चाइल्ड यानी बच्चा या बच्ची होता है तो स्पॉइल्ड चाइल्ड हो जाएगा। वह हर समय, देखिए ऑल द टाइम होता है हर समय, अपने पीछे यानी कि कह सकते हैं हम के पीछे होता है आफ्टर, आफ्टर यानी के पीछे, और हर यानी अपने, तो आफ्टर हर हो जाएगा। अपनी माँ को दौड़ाया करती हैं, अपनी माँ को यानी हर मदर लिखेंगे। अब ध्यान देना, दौड़ाया करना यहाँ पे जो क्रिया है वो कैसे लिखी जा रही है यहाँ पे ध्यान रखना। देखिए मेक और फिर यहाँ पे एक वर्ड होता है बीच में और फिर रन। देखिए मेक रन और बीच में हम जिसको दौड़ाते हैं उसे लिखना पड़ेगा। जैसे मेक और मदर को दौड़ा रहे हैं तो यहाँ पे मेक मदर रन कहेंगे क्रिया, यानी अपनी माँ को दौड़ाया करती हैं। तो यहाँ पे ध्यान रखना, यहाँ पे अपनी माँ को हर मदर लिखेंगे तो फिर क्या बनेगा, मेक हर मदर रन। ऐसा क्यों बनाया जाएगा ये चीज ध्यान रखना, क्योंकि यदि आप वाक्य देखें वह दौड़ाया करती हैं, ये वाक्य देखें तो देखिए लग रहा है कि वह यानी कि यहाँ पे डोरिस की बात हो रही है, दौड़ाती हैं वो अपनी माँ को, दौड़ती उनकी माँ है लेकिन दौड़ाती वो हैं, तो यहाँ पे या तो आप पैसिव वॉइस बनाइए या फिर मेक लगा के क्रिया लिखिए। तो मेक लगा के ऐसे क्रिया लिखी जाती है, ध्यान रखना। मेक लगाया, फिर जिसे दौड़ाती हैं उसे लिखेंगे, फिर बाद में लिखेंगे रन। तो यहाँ पे मेक रन और बीच में आपका ऑब्जेक्ट आता है जिसे हम दौड़ाते हैं। फिर देखिए वह उनके लिए ऐसे ऑर्डर देती हैं, उनके लिए यानी कि मदर के लिए, तो हम कहेंगे यहाँ पे हर हो जाएगा टू हर यानी उनके लिए ऐसे ऑर्डर देती हैं। ऑर्डर को ऑर्डर कहते हैं, गिव यानी देना होता है। अब देखिए ऐसे जैसे कि, देखिए ध्यान देना, ऐसे जैसे कि जब एक साथ आते हैं तो उसके लिए कंजक्शन होता है एज इफ यानी जैसे कि, तो ऐसे जैसे कि जब भी आए ध्यान रखना एज इफ हमें लिखना पड़ेगा। फिर मिसेस पियर्सन घर में नौकर हो तो Mrs Pearson in the house यानी घर में नौकर को सर्वेंट कहते हैं। फिर आगे देखिए वह अपनी पीली सिल्क को, देखिए यहाँ पे हर यानी अपनी येलो सिल्क, पीली सिल्क यानी येलो सिल्क, उसकी ड्रेस का रंग बताया गया होगा तो ड्रेस को कहा गया है येलो सिल्क। और आयरन करने के लिए, आयरन करना को आयरन ही कहते हैं, english वर्ड है, अपनी माँ से कहती हैं हर मदर मतलब अपनी माँ से। और फिर यहाँ कहना मतलब होता है आस्क।
तो यहाँ पे ध्यान रखना, किसी से यदि हम कोई बात कहते हैं तो उसके लिए हम आस्क लिख सकते हैं। देखिए से लिखना यहाँ पे सही नहीं होगा, क्योंकि से का मतलब कहना होता है, लेकिन से के हिसाब से फिर आपको टू लगाना पड़ेगा, क्योंकि किसी से जब हम कुछ कहेंगे ना तो से के बाद टू भी लगाना पड़ेगा से के लिए। लेकिन आस्क एक ऐसी क्रिया है जिसका मतलब पूछना तो होता है, किसी से कहना भी होता है। तो किसी से कहना के लिए आस्क शब्द का इस्तेमाल किया गया है। और उम्मीद करना एक्सपेक्ट होता है, ये तो आपको पता होगा कि एक्सपेक्ट करना यानी कि उम्मीद करना होता है। तो यहाँ एक्सपेक्ट ध्यान रखेंगे, प्रेजेंट सिंपल होगा तो एक्सपेक्ट हो जाएगा। और फिर चाय यानी टी होता है, उसके लिए परोसी जाए, उसके लिए यानी डोरिस के लिए परोसी जाए तो टू हर हो जाएगा। परोसी जाए, देखिए परोसना यानी सर्व करना होता है, लेकिन टू बी थर्ड फॉर्म ध्यान रखना, टू बी थर्ड फॉर्म का मतलब होगा परोसी जाए, तो टू बी सर्व्ड लिखेंगे। जैसे हम कहेंगे कि लिखा जाए तो टू बी रिटर्न होगा, यहाँ पे परोसी जाए यानी टू बी थर्ड फॉर्म लिखेंगे तो टू बी सर्व्ड हो जाएगा परोसना के लिए। फिर देखिए आगे वही यानी सी और हर यानी अपने बॉयफ्रेंड चार्ली एंड अपने में हमेशा सोचती थी। देखिए यहाँ हमेशा का मतलब होगा ऑलवेज, थिंक यानी सोचना होता है, लेकिन ध्यान रखना थिंक के साथ एक प्रीपोजिशन होती है ऑफ। थिंक ऑफ का मतलब किसी के बारे में सोचना। थिंक के साथ आपको अबाउट लगाने की जरूरत नहीं है, थिंक ऑफ यानी किसी के बारे में सोचना। तो यहाँ थिंक लिखेंगे और के बारे में ऑफ लिखेंगे, तो ध्यान रखना यहाँ ऑफ हो जाएगा, यहाँ थिंक ऑलवेज हो जाएगा, अपने यानी हर हो जाएगा एंड हर बॉयफ्रेंड चार्ली हो जाएगा, सी यानी कि वह हो जाएगा, और यहाँ पे हर एलो सिल्क हो जाएगा। आयरन करने के लिए टू आयरन हो जाएगा, हर मदर यानी अपनी माँ से, आस्क यानी कहना हो जाएगा, सी यानी कि वह हो जाएगा, और उम्मीद करती यानी एक्सपेक्ट हो जाएगा, चाय यानी टी हो जाएगा, और फिर टू हर उसके लिए टू बी थर्ड फॉर्म यानी टू बी सर्व्ड हो जाएगा। द सर्वेंट नौकर इन द हाउस यानी घर में, एज इफ यानी जैसे कि, ऐसे जैसे कि के लिए एज इफ हो जाएगा, गिव यानी देना ऑर्डर, और फिर टू हर यानी उनके लिए, सी यानी कि वह, और सुखद यानी प्लेजेंट हमने बताया, लुक यानी दिखना, बट यानी लेकिन, वह यानी सी, स्पॉइल्ड चाइल्ड यानी बिगड़ी बच्ची, और फिर सी यानी वह, ऑल द टाइम हर समय, और फिर आफ्टर हर अपने पीछे, हर मदर अपनी माँ को दौड़ाया करती के लिए हमने बताया है कि मेक रन लिखेंगे लेकिन बीच में जिसको दौड़ा रहे हैं उसे लिखना पड़ेगा। और फिर यहाँ पे प्रिटी गर्ल यानी सुंदर लड़की, और फिर हर अर्ली ट्वेंटीज हो जाएगा यानी शुरुआती बीस में, और डॉटर यानी बेटी। तो देखिए यहाँ ज्यादा कठिन वर्ड बिल्कुल भी नहीं है। तो देखते हैं फिर पहली लाइन देखिए, डोरिस पियर्सन यहाँ सब्जेक्ट हो जाएगा, और फिर यहाँ पे देखिए है का मतलब प्रेजेंट टेंस है तो इज सहायक क्रिया, तो डोरिस पियर्सन इज सहायक क्रिया, फिर वो क्या है? द डॉटर यानी पुत्री है, बेटी है, ऑफ यानी कि मिसेस पियर्सन की बेटी है। तो डोरिस पियर्सन इज सहायक क्रिया the daughter of Mrs Pearson हो जाएगा। फिर देखिए आगे, वह यानी कि सी हो जाएगा, सी और इज फिर सहायक क्रिया होगी यानी कि वह है, तो सी इज वह है, आ प्रिटी गर्ल एक सुंदर लड़की है, आ प्रिटी गर्ल जो कि इन यानी कि मैं है, और हर यानी अपनी अर्ली ट्वेंटीज, अपनी शुरुआती 20 साल में वो चल रही है। तो यहाँ पे she is a pretty girl in her early twenties हो जाएगा। फिर देखिए वह सुखद दिखती है यानी कि सी लुक्स यानी वह दिखती है, प्रेजेंट सिंपल, तो वह दिखती है यानी लुक्स हो जाएगा, प्लेजेंट यानी कि सुखद, तो फिर सी लुक्स प्लेजेंट बट लेकिन, बट लेकिन सी यानी कि वह है, और फिर इज सहायक क्रिया फिर लगाएँगे, आ स्पॉइल्ड चाइल्ड यानी एक बिगड़ेल बच्ची है। तो यहाँ पे देखिए सी यानी वह लुक्स दिखती है, प्लेजेंट सुखद दिखती है, बट लेकिन सी इज वह है, आ स्पॉइल्ड चाइल्ड एक बिगड़ेल बच्ची है। फिर आगे देखिए सी यानी कि वह, सी यानी कि वह है, और फिर देखिए अपनी माँ को दौड़ाया करती है। अब यहाँ पे हमने बताया कि आपको मेक लिखना है और फिर रन लिखना है, लेकिन बीच में जिसे दौड़ाते हैं उसे लिखना है। प्रेजेंट सिंपल की बात हो रही है तो makes, makes her mother run लिखेंगे हम, मेक्स हर मदर रन हो जाएगा यहाँ पे। और अपने पीछे का मतलब है आफ्टर हर, आफ्टर हर यानी अपने पीछे, और ऑल द टाइम यानी हर समय, तो सी यानी वह है, और मेक्स, मेक्स और her mother run, makes her mother run after her अपने पीछे, ऑल द टाइम यानी हर समय। फिर आगे देखिए सी यानी कि वह है, सी गिफ्ट्स यानी वह देती हैं, और फिर ऑर्डर्स देती हैं, और फिर टू हर यानी उनके लिए, तो she gives order to her उनके लिए। अब देखिए हमने बताया ऐसे जैसे की के लिए एज इफ होता है कंजक्शन, तो ऐसे के लिए लिखना जरूरी नहीं है, बस यहाँ पे लिख देंगे एज जैसे कि मिसेज पियर्सन घर में नौकर हों। देखिए हमने यहाँ पे पिछले क्वेश्चन में आपको बताया था कि जब कल्पना की जाती है तो वहाँ पे वाज वर में से वर सहायक क्रिया ही सभी के साथ लगाते हैं, सब्जेक्ट वर और ऑब्जेक्ट। हमने बताया था जैसे आई वर आ किंग यानी मैं एक राजा होता, जब भी कल्पना की जाती है तो एज इफ जैसे Mrs Pearson were the servant in the house, तो इस प्रकार से बनाएँगे। तो देखिए सी गिव्स ऑर्डर्स, वह ऑर्डर देती है टू हर उनके लिए, एज इफ जैसे कि Mrs Pearson were the servant नौकर हो वो, इन द हाउस यानी वो घर में नौकर हो। फिर आगे देखिए वह यानी कि सी हो जाएगा, सी यानी कि वह हो जाएगा, आस्क यानी कहती हैं, और प्रेजेंट सिंपल एस लगा के किसी से कहना होता है आस्क। यहाँ से वर्ड इस्तेमाल यदि आप करोगे तो से के साथ टू भी लगाना पड़ेगा, इतना ध्यान रखना। तो हमने आस्क लिखा है तो सी आस्क वह कहती हैं, हर मदर यानी अपनी माँ से कहती हैं, क्या कहती हैं कि आयरन करने के लिए कहती हैं, तो टू लगा के, टू लगा के first form, to iron, iron करने के लिए।
अब किस चीज पे आयरन करना है वो चीज, हर येलो सिल्क यानी अपनी पीली ड्रेस पे उन्हें आयरन करना, जो रेशम वाली पीली ड्रेस है उसकी बात हो रही है। तो यहाँ she ask her mother to iron her yellow silk हो जाएगा। फिर देखिए वह उम्मीद करती हैं, यानी कि सी यानी वह एक्सपेक्ट करती हैं यानी उम्मीद करती हैं। तो सी एक्सपेक्ट वह उम्मीद करती हैं कि जो टी है, चाय है, टू बी सर्व्ड यानी परोसी जाए, टू बी थर्ड फॉर्म हमने बताया, टू बी सर्व्ड परोसी जाए, और उसके लिए यानी कि टू हर हो जाएगा उसके लिए। तो यहाँ सी एक्सपेक्ट में एस लगा के एक्सपेक्ट करती हैं वो कि जो टी है, चाय है, टू बी सर्व्ड परोसी जाए, टू हर यानी उसके लिए। फिर आगे देखेंगे वह यानी कि सी, और फिर हमेशा सो, सोचती है यानी ऑलवेज थिंक, और थिंक में एस जोड़ेंगे क्योंकि प्रेजेंट सिंपल है, तो ऑलवेज थिंक्स। और फिर यहाँ पे ध्यान देना के बारे में, के बारे में हमने बताया है यहाँ थिंक के साथ ऑफ प्रीपोजिशन चलती है, तो यहाँ पे थिंक ऑफ लिखेंगे, ऑफ हर यानी अपने बारे में, and her boyfriend Charlie, her boyfriend Charlie. तो फिर she always thinks, always thinks of her and her boyfriend Charlie. एक बार पूरा आंसर हम रिपीट कर लेते हैं। Doris Pearson is the daughter of Mrs Pearson. She is, she is a pretty girl in her early twenties. She looks pleasant but she is a spoilt child. She makes her mother run after her all the time. She gives orders to her as if Mrs Pearson were the servant in the house. She asks her mother to iron her yellow silk. She expects tea to be served to her. She always thinks of her and her boyfriend Charlie. तो देखिए इस प्रकार से हमारा आंसर बन जाएगा। देखिए ज्यादा कठिन वर्ड नहीं है ना, इस वजह से ये आंसर कठिन तो नहीं होगा, लेकिन ये लॉन्ग टाइप के लिए आ सकता है, तो रिपीट तो करना पड़ेगा। तीन चार बार आप रिपीट करेंगे तो आराम से बन जाएगा। इसके बाद देखिए पांचवा question, who was Cyril. Cyril कौन था? How did he behave, behave करना यानी व्यवहार करना, तो वह कैसा व्यवहार करता था इन द फैमिली यानी परिवार में। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, साइरिल कौन था, वह परिवार में कैसा व्यवहार करता था। तो साइरिल मिसेस पियर्सन का बेटा था और वह भी बिल्कुल बिगड़ैल बच्चा था, जैसी उसकी बहन बिगड़ी थी ऐसे ही उसके जो पिताजी थे वो भी बिगड़ैल थे। अब यहाँ साइरिल अपनी माँ के प्रति अच्छा व्यवहार नहीं करता है, बहुत अनौपचारिक व्यवहार करता है। तो देखिए आंसर क्या बताया गया, साइरिल मिसेस पियर्सन का बेटा है, वह भी अपने पिता अपनी बहन के समान एक बिगड़ा बच्चा है। अपनी माँ के प्रति उसका जो रवैया है बहुत ही कैजुअल, कैजुअल को हिंदी में यदि हम कहें तो अनौपचारिक है, अनौपचारिक है। माँ के प्रति बहुत सम्मान व्यवहार होना चाहिए, लेकिन उसका बिल्कुल ही अनौपचारिक व्यवहार है, मतलब अंग्रेजी में कैजुअल।
तो देखिए आंसर बहुत सरल सा है, देख लेते हैं हम पहले तो कौन कौन से कठिन मीनिंग है। देखिए बेटा यानी सन होता है, ये तो आपको पता होगा, भी के लिए आल्सो कहते हैं, और फिर लाइक यानी के समान होता है, आ स्पॉइल्ड यानी एक बिगड़ा, और चाइल्ड यानी बच्चा या बच्ची के लिए भी चाइल्ड ही कहते हैं, तो आ स्पॉइल्ड चाइल्ड हो जाएगा। और वेरी कैजुअल यानी बहुत ही कैजुअल, और फिर रवैया यानी होता है एटीट्यूड, टू वर्ड्स यानी के प्रति होता है। तो देखिए पूरे वर्ड सरल सरल से, कोई भी ऐसा कठिन वर्ड नहीं है जो आपको पता ना हो। तो देखिए पहली लाइन यदि हम देखें तो साइरिल सब्जेक्ट हो जाएगा, फिर इज सहायक क्रिया, साइरिल इज सहायक क्रिया, द सन यानी कि बेटा है, ऑफ यानी का मिसेज पियर्सन का, तो Cyril is the son of Mrs Pearson हो जाएगा। फिर देखिए वही यानी कि ही हो जाएगा, और फिर इज सहायक क्रिया, तो ही इज आल्सो, ध्यान ही इज आल्सो ध्यान रखना, आल्सो जो होता है सहायक क्रिया के तुरंत बाद आ जाता है, तो ही इज आल्सो और आई स्पॉइल्ड चाइल्ड यानी कि एक बिगड़ा बच्चा, लाइक यानी के समान अपनी बहन। देखिए यहाँ पे ही सब्जेक्ट है तो अपनी बहन यानी हिज सिस्टर कहेंगे, एंड और यहाँ पे ही है इसलिए हिज फादर कहना पड़ेगा, तो he is also a spoiled child like his sister and his father हो जाएगा। तो Cyril is the son of Mrs Pearson और he is also a spoiled child like his sister and his father हो जाएगा। फिर आगे देखिए अपनी माँ के प्रति उसका रवैया यानी हिज एटीट्यूड, उसका रवैया, हिज एटीट्यूड टूवर्ड्स के प्रति, और हिज मदर यानी अपनी माँ के प्रति। तो यहाँ पे ध्यान रखना अच्छे से, अपनी बहन को भी हिज सिस्टर और अपने पिता को हिज फादर और हिज मदर यानी अपनी माँ की बात हो रही है। तो यहाँ पे ये पूरा हो जाएगा सब्जेक्ट के his attitude towards his mother, और फिर इसके बाद सहायक क्रिया लगाएँगे, इज सहायक क्रिया, फिर वेरी कैजुअल यानी कि बहुत ही अनौपचारिक। तो यहाँ पे ध्यान से समझना, एक बार आंसर रिपीट कर लेते हैं पूरा। Cyril is the son of Mrs Pearson, he is also, he is also a spoiled child like के समान his sister and his father, और फिर हिज एटीट्यूड उसका रवैया टूवर्ड्स हिज मदर अपनी माँ के प्रति, और फिर इज सहायक क्रिया लगा के वेरी यानी बहुत ही कैजुअल यानी अनौपचारिक। तो देखिए इस प्रकार से हमारा आंसर बन जाएगा। ये बहुत सरल सा आंसर है, सभी लोगों से बन जाना चाहिए। इसके बाद देखिए छठवां क्वेश्चन, डिस्क्राइब करना है यानी वर्णन करना है द पर्सनालिटी यानी व्यक्तित्व का ऑफ जॉर्ज। देखिए जॉर्ज यहाँ पे कौन है, मिसेस पियर्सन के हस्बैंड हैं, उनके व्यक्तित्व का हमें वर्णन करना है। और व्हाट वाज क्या था, हिज एटीट्यूड उनका रवैया क्या था, Towards Mrs Pearson, Mrs Pearson के प्रति उनका रवैया क्या था ये भी हमें बताना है। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, जॉर्ज के व्यक्तित्व का वर्णन कीजिए, मिसेज पियर्सन के प्रति उनका रवैया क्या था ये भी हमें बताना है। तो देखिए हम आपको चैप्टर में बता चुके हैं कि जॉर्ज जो है मिसेज पियर्सन के हस्बैंड है, उनका भारी शरीर है, वो केवल खुद को ज्यादा महत्व देते हैं, वो आत्म महत्वपूर्ण वाले व्यक्ति हैं, गंभीर भी रहते हैं हमेशा, और उनका एक अलग ही ईगो चलता है। वो हमेशा चाय मांगते रहते हैं, यदि उनको कभी चाय ना मिले टाइम पे तो उन्हें बहुत गुस्सा आती है। इसलिए उनकी पत्नी जो मिसेस पियर्सन है उन्हें चाय हमेशा तैयार रखनी पड़ती है, भले ही उन्हें जरूरत हो या ना हो। एक आज्ञाकारी पत्नी के समान जो है मिसेस पियर्सन काम करती जाती हैं उनका, लेकिन उनके लिए थोड़ी सा समय तक नहीं मिलता है अपनी पत्नी के लिए। तो देखिए आंसर बताया गया है, जॉर्ज पियर्सन मिसेस पियर्सन के पति हैं, उनका एक भारी शरीर है, वह गंभीर हैं, लेकिन वो खुद को ज्यादा महत्व देते हैं, यानी आत्म महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं। उनके मेल ईगो को तब झटका लगता है। देखिए मेल ईगो का मतलब होता है कि पुरुषवादी अहंकार, तो उनका जो पुरुषवादी अहंकार है उसको तब झटका लगता है जब वो देखते हैं, जब उन्हें पता चलता है कि उनकी पत्नी ने आज उनके लिए चाय तैयार नहीं रखी है। इस वजह से उनकी पत्नी को हमेशा चाय तैयार रखनी पड़ती है जब उन्हें आवश्यकता हो या ना हो, बिल्कुल एक आज्ञाकारी पत्नी के समान। लेकिन उन्हें अपनी पत्नी के साथ थोड़ी सा भी समय नहीं मिलता है बिताने के लिए। तो देखिए आंसर थोड़ी बड़ा बताया गया है क्योंकि ये लॉन्ग टाइप में आंसर आता है, तो ध्यान से समझना। सबसे पहले हम देख लेते हैं कौन कौन से मीनिंग कठिन है। तो देखिए यहाँ पे जॉर्ज पियर्सन ये तो नाम है, मिसेज पियर्सन और के के लिए हो जाएगा ऑफ हस्बैंड यानी पति हो जाएगा। और फिर उनका एक भारी शरीर है, उनका यानी कि बात हो रही है जॉर्ज पियर्सन की, तो यहाँ पे ही हो जाएगा। और आ हैवी, आ हैवी बॉडी यानी कि एक भारी शरीर, आ हैवी बॉडी हो जाएगा। वह गंभीर हैं। देखिए गंभीर के लिए यहाँ एक अलग शब्द इस्तेमाल किया गया है, वो वर्ड है सोलेम, ध्यान रखना। तो सोलेम का मतलब होता है गंभीर, बट यानी कि लेकिन, बट यानी होता है लेकिन, सेल्फ इंपॉर्टेंट यानी आत्म महत्वपूर्ण पर्सन यानी व्यक्ति, सेल्फ इंपॉर्टेंट यानी आत्म महत्वपूर्ण पर्सन यानी व्यक्ति हो जाएगा। बस यहाँ सोलेम याद रखना, गंभीर के लिए लिखा गया है। और हिज यानी उनका, मेल, मेल आप जानते ही हैं, M A L E male यानी पुरुष होता है, और ईगो यानी घमंड या अहंकार होता है। हिज मेल ईगो को तब झटका लगता है जब, देखिए तब और जब एक साथ आता है तो तब को तो हम ट्रांसलेट नहीं करते। देखिए अब यहाँ झटका लगना को जो वर्ड लिखा गया है, देखिए सफर तो आप जानते हैं, सफर यानी वैसे तो होता पीड़ित होना, लेकिन सफर आ जॉल्ट, सफर आ जॉल्ट का मतलब होता है झटका लगना। देखिए जॉल्ट का मतलब होता है झटका, लेकिन झटका लगना को सफर आ जॉल्ट कहा गया है, यहाँ पे ध्यान रखना। तो सफर आ जॉल्ट का मतलब झटका लगना। जब वह पाते हैं, देखिए पाना यानी कि क्या होता है, फाइंड होता है, ये तो आपको पता होगा। तो फाइंड यानी कि होता है पाना।
दैट यानी कि, और फिर हिज वाइफ यानी उनकी पत्नी की बात हो रही है, उनके लिए यानी टू हिम हो जाएगा, उनके लिए या फॉर हिम भी हम लिख सकते हैं या टू हिम। चाय यानी कि टी, रेडी यानी कि तैयार होता है, नॉट यानी रख नहीं, और रखना को कीप कहते हैं, और कीप का सेकेंड फॉर्म केप्ट होता है, ध्यान रखना। तो यहाँ तो नॉट लगा के फर्स्ट फॉर्म ही लिखना होगा, तो नॉट कीप हो जाएगा। फिर देखिए उनकी पत्नी यानी हिज वाइफ फिर हो जाएगा, उनके लिए यानी कि फॉर हिम हो जाएगा। चाय यानी टी, और फिर तैयार यानी रेडी, रखना को कीप लिखा गया है। जब यानी व्हेन होता है, जब उन्हें आवश्यकता होती है, देखिए आवश्यकता होना नीड होता है, ये तो आपको पता होगा, तो नीड यानी आवश्यकता होना प्रेजेंट सिंपल होगा तो नीड्स हो जाएगा। और यानी कि या होता है तो ओ आर और यानी कि या। और फिर देखिए आज्ञाकारी यानी ओबीडेंट होता है, ओबीडेंट यानी आज्ञाकारी, वाइफ यानी पत्नी, और लाइक यानी कि समान होता है, और ऑलवेज यानी हमेशा होता है। और फिर यहाँ पे समय यानी टाइम होता है, स्पेंड करना यानी बिताना होता है, और अ लिटिल टाइम यानी थोड़ा सा समय, लिटिल टाइम यानी थोड़ा समय कहेंगे, और विथ यानी के साथ, और हिज वाइफ यानी अपनी पत्नी के साथ। तो देखिए कौन कौन से हमें कठिन वर्ड मिले हैं। एक तो ओबीडेंट हो गया जो कि आपको पहले से पता भी होगा, ओबीडेंट यानी आज्ञाकारी, नीड यानी आवश्यकता होना, व्हेन यानी जब, और कीप यानी रखना, रेडी यानी तैयार, टी यानी चाय, और फिर फॉर हिम यानी कि उनके लिए, और हिज वाइफ यानी उनकी पत्नी। और यहाँ पे कोई वर्ड नहीं है। सफर आ जॉल्ट यानी कि झटका लगना हो जाएगा, और यहाँ पे सेल्फ इंपॉर्टेंट पर्सन, और यहाँ जरूर एक सोलेम वर्ड हमने बताया तो सोलेम ध्यान रखना, और हैवी बॉडी यानी एक भारी शरीर। तो देखिए कोई भी ऐसे कठिन वर्ड नहीं है जो आपको पता ना हो, बस एक सफर आ जॉल्ट बस है नया वर्ड, और एक सोलेम है, तो दो वर्ड ही हैं, बाकी सभी वर्ड आपको पता है। तो देखते हैं पहली लाइन यदि हम देखें, जॉर्ज पियर्सन सब्जेक्ट हो जाएगा, फिर इज सहायक क्रिया लिखेंगे क्योंकि प्रेजेंट टेंस है। George Pearson is the husband, the husband of Mrs Pearson. तो जॉर्ज पियर्सन इज सहायक क्रिया the husband of Mrs Pearson, उनका एक भारी शरीर है। देखिए जब किसी व्यक्ति के पास कोई चीज होती है तो हैज हैव वाले वाक्य कहलाते हैं। तो ही हैज उनके पास है या उनका है, आ हैवी बॉडी यानी एक भारी शरीर, तो he has a heavy body उनका एक भारी शरीर है। अब देखिए वह गंभीर हैं यानी कि ही, फिर इज सहायक क्रिया, ही इज सोलेम हमने बताया, सोलेम यानी गंभीर, ही इज सोलेम वह गंभीर हैं, बट लेकिन सेल्फ इंपॉर्टेंट पर्सन है वो, तो यहाँ he is solemn but self important person है। और his male, his male ego subject लिखेंगे तब झटका लगता है, प्रेजेंट सिंपल है झटका लगना, सफर आ जॉल्ट बताया, प्रेजेंट सिंपल है तो एस लगा के सफर्स आ जॉल्ट। और तब को आप नहीं लिखेंगे क्योंकि तब और जब एक साथ आता है तो जब अकेले को लिखते हैं, तो जब यानी व्हेन और ही यानी कि वह, फाइंड यानी पाना होता है लेकिन एस लगा के क्योंकि प्रेजेंट सिंपल है तो फाइंड्स पाते हैं दैट की और फिर उनकी पत्नी यानी कि हिज वाइफ कहेंगे, उनकी पत्नी ने उनके लिए चाय तैयार नहीं रखी। देखिए यहाँ पे यदि हम वाक्य देखें तो यहाँ पे उनकी पत्नी ने उनके लिए चाय तैयार नहीं रखी, पास्ट सिंपल का नेगेटिव है, तो यहाँ पे डिड सहायक क्रिया नॉट फर्स्ट फॉर्म, तो यहाँ पे his wife did not keep नहीं रखी। और फिर टी रेडी यानी चाय तैयार, टी और रेडी यानी तैयार होता है, और फॉर हिम यानी उनके लिए। तो व्हेन ही फाइंड्स जब वह पाते हैं दैट की his wife did not keep नहीं रखी, टी रेडी चाय तैयार नहीं रखी, फॉर हिम यानी उनके लिए। उनकी पत्नी को उनके लिए चाय तैयार रखनी पड़ती है जब उन्हें आवश्यकता हो या ना हो, एक आज्ञाकारी पत्नी के समान। तो देखिए ये लाइन यदि हम बनाएंगे, उनकी पत्नी यानी हिज वाइफ हो जाएगा, उनकी पत्नी को चाय तैयार रखनी पड़ती है। देखिए पड़ती है का मतलब है यहाँ पे मजबूरी बताई जा रही है, तो मजबूरी कैसे बताते हैं आपको पता होगा, प्रेजेंट टेंस में या तो हैज टू लगाते हैं या हैव टू, और यहाँ हिज वाइफ एक वचन है तो हैज टू से काम चल जाएगा। तो हिज वाइफ यानी उनकी पत्नी को हैज टू कीप यानी रखनी पड़ती है, हैज टू के बाद फर्स्ट फॉर्म होता है, ध्यान रखना, तो हैज टू कीप यानी रखनी पड़ती है, और टी रेडी यानी चाय तैयार रखनी पड़ती है, और फॉर हिम यानी उनके लिए। और जब उन्हें आवश्यकता हो, जब यानी होता है व्हेन, तो व्हेन हो जाएगा जब उन्हें, उन्हें का मतलब है उनके पति की बात हो रही है तो उसे ही लिखेंगे फिर। तो व्हेन ही जब उन्हें नीड आवश्यकता हो, नीड होता है आवश्यकता होना, लेकिन प्रेजेंट सिंपल तो नीड्स लिखेंगे, और यानी या ना हो यानी नॉट लिख देंगे। तो व्हेन ही नीड्स जब उन्हें आवश्यकता होती है और नॉट या नहीं होती है, एक आज्ञाकारी पत्नी के समान ये काम करना पड़ता है उन्हें। तो देखिए यहाँ पे लाइक यानी के समान, लाइक यानी के समान ओबीडेंट यानी आज्ञाकारी होता है, स्वर से उच्चारण आ रहा है इस वजह से एक के लिए हम एन आर्टिकल लिखेंगे, तो एन ओबीडेंट वाइफ, तो यहाँ लाइक यानी के समान और an obedient, an obedient wife यानी एक आज्ञाकारी पत्नी के समान। फिर आगे देखिए वह यानी कि हो जाएगा ही, कि हमेशा जब भी आता है ना तो फिर क्रिया से पहले लिखते हैं, तो ही ऑलवेज यानी वह हमेशा, फिर लिखेंगे स्पेंड, स्पेंड लेकिन प्रेजेंट सिंपल होगा तो स्पेंड में एस लगा के स्पेंड्स यानी बिताते हैं, आ लिटिल टाइम थोड़ी सा समय, और विथ यानी कि के साथ, हिज वाइफ यानी कि अपनी पत्नी के साथ। तो ही ऑलवेज वह हमेशा स्पेंड करते हैं, बिताते हैं, आ लिटिल टाइम थोड़ी सा समय, विथ हिज वाइफ अपनी पत्नी के साथ। तो देखिए एक बार पूरा आंसर हम रिपीट कर लेते हैं। यहाँ George Pearson is the husband of Mrs Pearson, he has a heavy body, he is solemn but self important person, his male ego Suffers a jolt, suffers a jolt when he finds that his wife did not keep tea ready for him. His wife has to keep tea ready for him when he needs or not. Like an obedient wife, he always spends a little time with his wife. तो देखिए इस प्रकार से हमारा आंसर बन जाएगा और ये आंसर बिल्कुल भी कठिन नहीं है क्योंकि ट्रांसलेशन के सभी वर्ड बहुत सरल सरल हैं। तो ये आंसर लॉन्ग टाइप का भले ही है लेकिन बहुत सरल लगा होगा और यदि आप एक दो बार ही प्रैक्टिस करेंगे तो ये आराम से बनने लगेगा। तो आज हमने तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किए, बाकी और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बचे हुए हैं जो हम आगे की वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।